फिल्म इंडस्ट्री में अक्सर हमने देखा है कि जितना बड़ा अक्टर उसकी आस्था सूपरस्टीशिस में उतनी ही होती है और होगी क्यों नहीं, अक्टिंग लाइन के लिए कहा जाता है कि यहाँ पर टैलेंट के साथ साथ लग भी काम करता है बड़े-बड़े सूपरस्टार्स की लाइफ में ऐसा हो चुका है, अमिता बच्चन के साथ ऐसा हो चुका है हम सब जानते हैं कि अमिता बच्चन ने एक चाइम पर बेहत बुरा वक्त देखा था मुंबई में सब कुछ बिकने को आ गया था और पास में काम भी नहीं था 90s एंड किये बात है जब अमिता बच्चन ने ABCL प्रोड़क्शन हाउस चुरू किया था और ये फ्लॉप हुआ था, एक के बाद एक फिल्मे फ्लॉप होई थी अमिता बच्चन पर कहा जाता है तब सौ करोड का कर्ज हो गया था तब अपनी एस्तिती को सुधारने के लिए अमिता बच्चन ने जो स्टोन पहना था उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी इस बुरे वक्त में अमिता बच्चन अपने एस्ट्रोलाजर से मिले जिस दोरान उनके एस्ट्रोलाजर ने उन्हें एक नगीना पहनने के लिए कहा और अमिता बच्चन ने अपने एस्ट्रोलाजर के कहने पर इस नगीने को पहना और वहीं से उनका वक्त बदलना शुरू ह जो रफ्तार उनकी जिंदगी ने पकड़ी वो आज भी जारी है आमिताब को उनके एस्ट्रोलाजर ने नीलम पहने के लिए कहा था जब ABCL फ्लॉप हुआ जब अमिताब के हाथ से सब कुछ जा रहा था तब ही उन्होंने हाथों में नीलम की अंगूठी पहनी वहां से अमित अमिताब ने फिर से अपने करियर की शुरुआत कर दी और कभी मुड़कर उस दौर की तरफ नहीं देखा जहां तक बात है कर्ज की तो एक बार फिर से अमिताब ने इतना पैसा कमाया कि उन्होंने वो सारा कर्ज उतार दिया और तब से लेकर आज तक अमिताब बच्चन काम करना नहीं छोड़ा है तब्यत खराब हो, कोविड हो, सर्दी हो, गर्मी हो, रात, दिन हो अमिताब बच्चन काम ही करते हैं और जिस तरीके से वो काम करते हैं उसे यही मैसेज जाता है कि जब तक सांस है तब तक वो काम करते रहेंगे इतने सीनियर होने के आज भी इंडस्री के सबसे busiest senior actor है.